सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आपके लिए बड़ी खुशखबरी आ चुकी है जिसका आप इंतजार कर रहे थे। एनडीए फर्स्ट 2024 वाले बैच का दोस्तों कल से ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन शुरू होने वाले हैं। आप ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं कल से, यानी कि 20 दिसंबर से, ठीक है। और इस बार दोस्तों आपका एज क्राइटेरिया क्या रखा गया है, कितनी उम्र सीमा होना चाहिए अप्लाई करने के लिए, Eligibility आपका क्या होना चाहिए और इस बार एग्ज़ाम कब होगा, ये सबको जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। तो अंत तक आप इस वीडियो को देखिए। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो लाइक कर दीजिए और आप इस वीडियो को शेयर कर दो। दोस्तों कल से यानी कि 20 दिसंबर से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं एनडीए फर्स्ट के लिए, ठीक है। सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रहेगी रजिस्ट्रेशन फॉर्म की, ठीक है। ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा, मेल एंड फीमेल बोथ दोनों अप्लाई कर सकते हैं। इतनी बात आप समझ चुके हो। और हम आपको बता दें इसका लास्ट डेट दोस्तों वो है 9 जनवरी। 9 जनवरी इसकी लास्ट डेट यानी कि अंतिम तिथि है। और कल को दोस्तों इसका नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। ये अपडेट जो हम आपको दे रहे हैं ये रियल है और कल से आप दोस्तों ऑनलाइन फॉर्म फिलअप कर पाएंगे, एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। लास्ट डेट इसका दोस्तों 9 जनवरी है। और फॉर्म भरने के लिए आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए वीडियो आपके लिए आ जाएगा। बस आप चैनल पर ऐसे ही बने रहना, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा देना। और हाँ दोस्तों, आपकी एग्ज़ाम की डेट आ गई है। आपका जो एग्ज़ाम होने वाला है वो होने वाला है 21 अप्रैल को, ठीक है। 21 अप्रैल को आपका एग्ज़ाम है संडे को, और एक ही दिन आपका एग्ज़ाम होगा। इतनी बात आप क्लियर समझ चुके हो। अब आगे बात करते हैं दोस्तों आपकी एज के बारे में, यानी कि उम्र सीमा, आपकी एज कितना होना चाहिए दोस्तों अप्लाई करने के लिए। तो आ जाओ अब मेन बात पर। तो ध्यान दीजिए दोस्तों, एनडीए के लिए आप अप्लाई करने वाले हो तो आपकी एज होना चाहिए 2 जुलाई 2005 से लेके 2 जुलाई 2005 से लेके 1 जुलाई 2008 के बीच, ठीक है। जिन्हों का भी एज दोस्तों इस क्राइटेरिया के बीच है वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो आप मिला लीजिए 2 जुलाई 2005 से लेके 1 जुलाई 2008 के बीच होना चाहिए जिन्हों का भी एज है, ठीक है। कमेंट करके बताइए कि दोस्तों आपकी डीओबी क्राइटेरिया कितना है। 2 जुलाई 2005 से पहले के नहीं होने चाहिए और 1 जुलाई 2008 के बाद के नहीं होने चाहिए। कुल मिलाकर दोस्तों इसी के बीच आपका डेट ऑफ बर्थ होना चाहिए और यही रहने वाला। कल को नोटिफिकेशन आ जाएगा, आप देख लेना, ठीक है। और सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। पल पल की अपडेट दोस्तों यूपीएससी की तरफ से कोई भी अपडेट आता है तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं। तो आपको एज क्राइटेरिया बता दिया है। कुल मिलाकर दोस्तों आपकी एज होना चाहिए साढ़े सत्रह से लेके उन्नीस साल के बीच, ठीक है, साढ़े सत्रह से लेके उन्नीस साल के बीच यदि आपकी एज है अप्लाई कर सकते हैं। और कमेंट करके अपनी एज ज़रूर बता के जाना। अब आगे बात करते हैं दोस्तों आपकी एजुकेशन के बारे में, अप्लाई करने के लिए आपकी पढ़ाई क्या होना चाहिए। दोस्तों आप टेन प्लस टू पास होने चाहिए या अपेयरिंग होने चाहिए, अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और यदि आप आर्मी के लिए अप्लाई करते हो तो आप टेन प्लस टू पास हैं, अप्लाई कर सकते हैं या अपेयरिंग अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। परसेंटेज ज़रूरी नहीं है कि आपकी सत्तर परसेंट या अस्सी परसेंट होना चाहिए अप्लाई करने के लिए, केवल पास होने चाहिए, ठीक है, अप्लाई कर सकते हैं। कुल मिलाकर दोस्तों हर बैच में जो पोस्ट आती हैं चार सौ के तकरीबन होती हैं, जिसमें कि दोस्तों सबसे ज़्यादा होती हैं आर्मी की, ठीक है, उसके बाद होती हैं एयरफोर्स की, उसके बाद होती है नेवी की, फिर आती है एन ए की, नेवल अकेडमी की, ठीक। इतनी बात आप समझ चुके हो। तो दोस्तों यदि आप आर्मी के लिए अप्लाई करते हो टेन प्लस टू पास होने चाहिए, एनी स्ट्रीम आपने बारहवीं या कर रहे हो या कंप्लीट कर लिया है, किसी भी विषय से किया हो, अप्लाई कर सकते हैं आर्मी के लिए। लेकिन ध्यान दो, यदि आप नेवी, एयरफोर्स या एनए के लिए अप्लाई करते हो तो टेन प्लस टू पास होने चाहिए या अपेयरिंग होने चाहिए। इलेवेंथ क्लास में या ट्वेल्थ क्लास में कंप्लीट नहीं हुआ अप्लाई कर सकते हैं, परंतु आपकी ट्वेल्थ क्लास में पीसीएम होना कंपलसरी है, यानी कि साइंस सब्जेक्ट, फिजिक्स और मैथ सब्जेक्ट आपके पास होंगे तभी आप अप्लाई कर पाओगे नेवी, एयरफोर्स या एनए के लिए, ठीक है। इस बात का ध्यान रखना विशेष रूप से, ठीक है। तो साइंस सब्जेक्ट आपके पास होना चाहिए अप्लाई करने के लिए। बाकी दोस्तों आपके पास साइंस सब्जेक्ट नहीं है, आपने ट्वेल्थ बायोलॉजी, कॉमर्स या आर्ट्स से किया तो आप भी अप्लाई कर सकते हैं, तो परेशान मत होना, आप आर्मी के लिए योग्य हैं आवेदन करने के लिए, ठीक है। और आपके पास पीसीएम है तो अप्लाई कर सकते हैं नेवी, एयरफोर्स और एनए के लिए। एनए के लिए केवल मेल ही अप्लाई कर सकते हैं और इनमें दोस्तों मेल फीमेल बोथ दोनों अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो हमने आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन बता दिया है। तकरीबन दोस्तों पोस्ट रहने वाली है ऑल इंडिया चार सौ, ठीक है। भारत के आप किसी भी राज्य से आते हैं अप्लाई कर पाएंगे। तो कल से यानी कि बीस दिसंबर से रजिस्ट्रेशन शुरू हो जाएंगे, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। सौ रुपये फॉर्म की फ़ीस रखा गया है, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना है और मेल फीमेल बोथ दोनों अप्लाई कर सकते हैं, हमने आपको बता दिया है। एज क्राइटेरिया एक बात दोहरा देते हैं दोबारा, दो जुलाई दो हज़ार पाँच से लेके एक जुलाई दो हज़ार आठ के बीच होना चाहिए। कमेंट करें ज़रूर बताना कि दोस्तों आपका डेट ऑफ बर्थ इस क्राइटेरिया के बीच है या नहीं। कुल मिलाकर साढ़े सत्रह से लेके उन्नीस साल के बीच आपका एज होना चाहिए। और कल से दोस्तों Online Form आप फिलअप कर पाएंगे और इसका लास्ट डेट है दोस्तों नौ जनवरी, ठीक है। काफ़ी दिन मिलेंगे अप्लाई करने के लिए, आप फॉर्म आराम से फिलअप करना, ऑनलाइन आपको अप्लाई करना होगा। और इक्कीस अप्रैल को दोस्तों आपका एग्ज़ाम है, परीक्षा होने वाली है। एक दिन आपका एग्ज़ाम होगा N D N A first दो हज़ार चौबीस वाले बैच का।
तो सभी जानकारी हमने आपको शॉर्ट में दे दिया है, तो अब आप तैयारी में लग जाइए। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना अपने भाई मित्रों में जो बच्चे अप्लाई करने वाले एनडीए के लिए उन तक इस वीडियो पहुंचा देना। और चैनल पर नहीं हो पहली बार आई हो तो भाई छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। पल पल की अपडेट हम आपके लाते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, आप तैयारी करते रहिए, अपना ख्याल रखो। जय हिंद।